अपनी बात की शुरुआत इतिहास की एक बहुत प्यारी घटना से करना चाहूँगा। कहते हैं एक राजा जिनके यहाँ पर जैन मंत्री मंत्रणा का काम संभाला करते थे और राजा के विकास में, राजा के कल्याण में, प्रजा के कल्याण में अपनी अहर्निश सेवाएं समर्पित किया करते थे। एक बार किसी पड़ोसी राजा ने आक्रमण कर दिया। आक्रमण कर दिया तो राजा युद्ध लड़ने के लिए रवाना हो गया और साथ में वो जैन मंत्री भी राजा का साथ देने के लिए रणभूमि में पहुंच गए और उन्होंने पूरे शौर्य के साथ, पूरे हिम्मत के साथ शत्रुओं से लोहा लिया। और कहते हैं कि वो राजा तो जीत गया, राजा तो जीत गया, लेकिन वो जैन मंत्री बहुत घायल हो गए। इतने घायल हो गए, इतने घायल हो गए कि राजा ससम्मान उनको वापस अपने टेंट में लेकर के आया। लेकिन अब राजा को लगा कि ये बचने वाले नहीं हैं। जैन मंत्री को भी लगा कि अब मेरे प्राण छूटने वाले हैं और पता नहीं प्राणों के छूटते छूटते वो कुछ भावना भा रहे थे, कुछ भावना भा रहे थे और उनके प्राण निकल नहीं रहे थे। जब राजा ने उनकी घायल अवस्था देखी, तड़पती हुई अवस्था देखी, तो राजा को बड़ा दुख हुआ कि इस मंत्री ने मेरे जीवन भर राज्य काज में सहयोग समर्पित किया, मेरा सबसे ईमानदारी मंत्री रहा और आज मैं इसी की वजह से युद्ध जीतने में भी सफल हुआ हूं। लेकिन ये मंत्री इतना व्यथित है, इतना पीड़ित है, मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं आखिर में क्या करूं कि इनकी पीड़ा और व्यथा कम हो जाए। तो वो राजा मंत्री के पास पहुंचा और निवेदन किया कि आखिर आप इतने व्यथित क्यों हैं? तो मंत्री ने अपनी अंतिम भावना भाते हुए कहा कि हे राजन, अगर तुम कृपा कर सकते हो तो मैं चाहता हूं कि मेरी अंतिम सांस निकले उससे पहले मुझे किसी मुनि भगवंत के दर्शन हो जाए, मुझे किसी मुनि भगवंत के, किसी साधु भगवंत के दर्शन हो जाए, ताकि उनका दर्शन करके, उनका मंगल पाठ सुन के मैं अपने प्राणों का शांतिपूर्वक, आनंदपूर्वक विसर्जित कर सकूं। जब राजा ने यह सुना तो राजा ने कहा, हाँ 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 जरूर, तुम मेरे जीवन भर काम आए हो तो मैं यह अंतिम इच्छा जरूर पूरी करूंगा। और कहते हैं कि राजा अपने गुप्तचरों को चारों दिशाओं में भेज देता है कि कहीं से कोई साधु भगवान मिल जाए, कोई मुनि भगवान मिल जाए तो उन्हें निवेदन किया जाए और उन्हें ससम्मान यहां पर लेकर के बुलाया जाए, ताकि ये मंत्री मंगल पाठ सुनकर के अपने प्राणों का विसर्जन कर सके। चारों तरफ गुप्तचर भेज दिए गए। दो दिन हो गए, तीन दिन हो गए, चार दिन हो गए, पांच दिन हो गए, लेकिन फिर भी कोई मुनि भगवान का पता नहीं चला, साधु भगवान का पता नहीं चला। और उधर वो महामंत्री व्यथित होते जा रहे हैं और इधर ये राजा भी बहुत दुखी है कि वो अपने मंत्री की अंतिम इच्छा पूरी नहीं कर पा रहा है। राजा को लगा कि अगर मैंने इच्छा पूरी नहीं की तो मैं जीवन भर पछताता रहूंगा, मैं जीवन भर पछताता रहूंगा। और राजा ने कुछ सोच के एक युक्ति निकाली और कहते हैं कि उसने अपने सबसे ज्यादा भरोसेमंद गुप्तचर को बुलाया और सबसे भरोसेमंद गुप्तचर को बुलाया, अपने ठेठ अंदर वाले टेंट में उसको लेकर के गया और कहा, सावधान, मंत्री की अंतिम इच्छा है और मैं उसे पूरी करना चाहता हूं। अब तुम ऐसा करो कि तुम यहां से चले जाओ और वापस मुनि वेश को धारण करके आओ और मंगल पाठ याद करके, नवकार मंत्र याद करके आओ, लेकिन इस तरह से आना कि किसी को भनक भी ना लगे, किसी को पता भी ना चले। गुप्तचर ने कहा जो आ गया, जो आ गया, और वो गुप्तचर रवाना हो गया। और ठीक तीन दिन के बाद वो वापस गुप्तचर मुनि वेश में राजा के सामने प्रकट हुआ। राजा को सूचना दी गई कि मुनि भगवान पधारे हैं। मंत्री को सूचना दी गई कि मुनि भगवान पधारे हैं। जैसे ही उन्होंने सुना कि राजा के चेहरे पर मुस्कान आ गई, मंत्री के चेहरे पर भी मुस्कान आ गई, जो काफी दिनों से व्यथा चल रही थी, जैसे ही मुनि भगवान का नाम सुना तो सारी व्यथा दूर हो गई, सारी पीड़ा दूर हो गई। और कहते हैं कि किसी को शक न हो, इसलिए राजा खुद उनको लेने के लिए द्वार पर पहुंचा और उन्हें विधि सहित वंदन किया। गुप्तचर, वो साधु बना हुआ गुप्तचर सब देख रहा था और बहुत हक्का बक्का, अंदर ही अंदर हक्का बक्का हो रहा था कि ओहो, ये सम्राट खुद मेरे पांवों में आज झुक रहा है, विधि सहित वंदन कर रहा है। और कहते हैं कि वो राजा गुप्तचर बने हुए मुनि को बड़े सम्मान से, बड़े भक्ति भाव से, बड़े आनंद भाव से उस मंत्री के टेंट की ओर लेकर के आता है। और जैसे ही वो मंत्री मुनि भगवान को देखता है तो पता नहीं उसकी आंखों से झरझर आंसू बहने लगते हैं, झरझर आंसू बहने लगते हैं। और उसके काफी दिनों की इच्छा आज पूरी हो रही है। और पता नहीं मुनि भगवान को जैसे ही देखता कि उसके शरीर में शक्ति आ जाती है, ताकत आ गई, वो हाथ पांव हिलाने में समर्थ नहीं हो रहा था, लेकिन जैसे ही मुनि भगवान को देखा कि वो तुरंत अपने बिस्तर से बैठ गया। और बिस्तर से बैठने के बाद उसने गर्म पानी मंगवाया और एक थाली मंगवाई और मुनि भगवान को आगे बुलाकर उनको ससम्मान चौकी पर बिठाया और थाली में पांव रख करके पांव को प्रक्षालित करने लगा, पांव को प्रक्षालित करने लगा, उनको विधि सहित वंदन करने लगा, उनकी पूजा करने लगा। और जैसे ही उस मुनि भगवान ने ये सब नजारा देखा तो मन में आया, ओहो, इस मुनि वेश का कितना बड़ा महत्व, इस मुनि वेश का कितना बड़ा महत्व। जो राजा, जो मंत्री मुझे तुच्छ समझा करते थे और आज इसी मुनि वेश के चलते वो विधि सहित वंदन कर रहे हैं, भावपूर्वक वंदन कर रहे हैं, मेरा सम्मान कर रहे हैं और मेरे पांवों को धो रहे हैं। और कहते हैं कि वो मंत्री उनके पांवों को धो देता है और उनसे निवेदन करता है कि हे मुनि भगवान, मुझे मंगल पाठ सुनाने की कृपा करें, मुझे अंतिम शरण देने की कृपा करें, ताकि मैं अपना इस देह का विसर्जन शांति भाव से, आनंद भाव से, मुक्ति भाव से कर सकूं। और वो गुप्तचर बना हुआ मुनि मंगल पाठ सुनाता है, नमो अरिहंताणम नमो सिद्धाणम नमो आर्याणम चत्तारि मंगलम अरिहंता मंगलम। और वो जैसे ही अपना मंगल पाठ पूरा करता है, उपसर्गा क्षयमंति छिद्यन्ते विघ्न वल्लयः मनः प्रसन्नतामेति पूज्यमाने जिनेश्वरी सर्व मंगल मांगल्यम सर्व कल्याण कारणम प्रधानम सर्वधर्माणम। जैसे ही ये शब्द सुनता है कि उस मंत्री के प्राण निकल जाते हैं और वो उन्हीं मुनि के चरणों में अपने प्राण विसर्जित कर देता है। वो मंत्री उन्हीं के चरणों में अपने प्राण विसर्जित कर देता है और मंगल पाठ सुनते सुनते अपने जीव का निस्तार कर लेता है और पूरा विधि सहित पूरे सम्मान के साथ मंत्री का अंतिम संस्कार कर दिया जाता है। और कुछ घंटों के बाद वो राजा उस गुप्तचर बने हुए मुनि को अपने टेंट में बुलाता है और अपने पास रही हुई दस हजार स्वर्ण मुद्राओं की थैली उस गुप्तचर मुनि को देता है और कहता है कि वाह, तूने इतना शानदार काम किया, इतना शानदार काम किया, इतना शानदार काम किया कि मैं तेरा जीवन भर आभारी रहूंगा, क्योंकि तूने मेरे मंत्री की अंतिम इच्छा पूरी कर दी। और कहा कि लो ये दस हजार स्वर्ण मुद्रे ले जाओ और ठाट बाट से रहो, जियो, और फिर पांच साल के बाद वापस आ जाना, मैं तुझे वापस नौकरी पर रख लूंगा। एक तरफ वो गुप्तचर बना हुआ मुनि जिसके सामने राजा दस हजार स्वर्ण मुद्राओं की थैली पकड़े हुए खड़ा था, और दूसरी तरफ वो अपना मुनिवेश पहने हुए, एक तरफ वो मुद्राओं की थैली देख रहा है, दूसरी तरफ वो अपना मुनिवेश देख रहा है।
और पता नहीं उसे क्या होता है। वो राजा से कहता है कि हे राजन, ये आपकी थैली वापस रखिए, ये थैली वापस रखिए। अरे जिस वेश के सम्मान में राजा झुका, मंत्री झुका और अपने प्राणों का भी विसर्जन कर दिया, अब मैं उस वेश के साथ दगा नहीं करूंगा और जीवन भर इसी वेश को धारण करके अपना जीवन धन्य करूंगा। जीवन भर मैं इसी मुनि वेश को श्रद्धा भाव से, सम्मान भाव से अब जीऊंगा और इसका जीवन भर पालन करते हुए अपनी आत्मा का कल्याण करूंगा। अब मैं इस वेश के साथ कभी धोखा नहीं कर सकता। इसे कहते हैं मुनि वेश का प्रभाव, साधु वेश का प्रभाव, कि अगर केवल नाटक के बतौर पर, केवल बहुरूपीय के बतौर पर भी अगर ये मुनि वेश धारण कर लेता है, लेकिन इस मुनि वेश का इतना चमत्कार है कि वो बहुरूपिया बना हुआ गुप्तचर भी हमेशा संत जीवन अंगीकार करने के लिए तत्पर हो जाया करता है। हाँ मेरे प्यारे भाइयों बहनों, हमारी भारतीय संस्कृति में अगर सबसे ज़्यादा किसी को महत्व दिया गया है तो यहाँ पर भोग को महत्व नहीं दिया गया, यहाँ पर योग को महत्व दिया गया है। यहाँ पर वासना को महत्व नहीं दिया गया, यहाँ पर हमेशा साधना को महत्व दिया गया है। इसलिए सिकंदर यहाँ पर कभी सम्मान का पात्र नहीं बनता। जब भी सम्मान का पात्र बनते हैं तो महावीर और बुद्ध जैसे लोग ही सम्मान के पात्र बना करते हैं, क्योंकि उन्होंने राज्य को भोगा नहीं वरन राज्य का त्याग किया और तपस्या और संयम के मार्ग पर अपने कदम बढ़ाए। याद रखना, अगर रसगुल्ला खाने को मिले तो ये हमारे पुण्य का उदय है। रसगुल्ला खाने को मिले तो ये हमारे पुण्य का उदय है, पर रसगुल्ला त्याग करने का भाव आए तो समझ लेना ये हमारे सौ गुना ज्यादा पुण्य का उदय है। तो समझना ये हमारे सौ गुना ज्यादा पुण्य का उदय है। संसार की यात्रा पर तो सभी जाते हैं, जब जन्मों जन्मों का पुण्य उदय होता है तब इंसान संसार के कदमों पर नहीं वरन साधना और संन्यास के कदमों पर अपने कदम बढ़ाया करता है। इसलिए परमात्मा से प्रार्थना करो कि हे प्रभु, मैं भले ही इस संसार में जन्मा हूं, इस संसार में जी रहा हूं और इस संसारी काया को लेकर चल रहा हूं, लेकिन प्रभु इतनी कृपा करना, जब ये प्राण शरीर से निकले तो इस शरीर पर किसी संसारी का वेश ना हो, अगर हो तो किसी प्रभु और मुनि का वेश हो। इस शरीर पर किसी संसारी का नहीं, किसका? किसका? जोर से बोलिए, किसका? मुनि का वेश हो, साधु का वेश हो, उस वेश में अपने शरीर का मैं त्याग करूं, यही मेरे जीवन का सबसे बड़ा सौभाग्य होगा। हाँ, अपने शास्त्रों में कहा जाता है कि श्रावक को तीन बातों का हमेशा मनोरथ करते रहना चाहिए। नंबर एक, प्रभु ऐसी कृपा करना कि मेरी लक्ष्मी का सदा सदुपयोग होता रहे, मेरी लक्ष्मी का सदा सदुपयोग होता रहे। और दूसरी भावना ये भावनी चाहिए कि प्रभु ऐसी कृपा करना कि मेरे जीवन में कभी मुनि जीवन का उदय हो, कभी चारित्र का उदय हो। और नंबर तीन, अगर मेरे जीवन में मुनि वेश का उदय न हो तो इतनी कृपा करना कि जब मैं इस प्राणों को त्यागूं, शरीर को त्यागूं, तो संथारे के साथ इस शरीर का विसर्जन करूं। ये तीन भावना श्रावक को रोज भानी चाहिए। कौन सी भावना? नंबर एक, नंबर एक, सभी बोलिए नंबर एक, मेरे धन का सदा सदुपयोग होता रहे, मेरे धन का सदा सदुपयोग होता रहे। और नंबर दो, मेरे जीवन में कभी ना कभी चारित्र का उदय जरूर आए। और नंबर तीन, जब मैं इस शरीर का त्याग करूं तो संथारे के साथ इस शरीर का त्याग करूं। ये तीन भावना रोज हमें भानी चाहिए। अरे कहते हैं इतिहास की घटना, भयंकर अकाल पड़ गया, लोग खाने खाने के लिए तरस रहे थे, लोग खाने खाने के लिए तरस रहे थे, लेकिन उस समय भी मुनि भगवंतों की खूब सेवा हो रही थी, खूब भक्ति हो रही थी। और कहते हैं कि एक मुनि भगवान किसी घर पर गोची लेने के लिए गए और वहां पर श्रावक ने उनको पूरा पात्रा भर के मोदक वहराए। तभी एक भिखारी भी बाहर खड़ा ये सब नजारा देख रहा था। उसको बड़ा आश्चर्य हो रहा था, अरे कमाल की बात है कि मैं मांगने के लिए जाता हूं तो मुझे कुछ नहीं मिलता है और इनको इतने उलट भाव से मोदक वहराए जाते हैं। और कहते हैं कि वो बच्चा, वो बच्चा साधु से निवेदन करता है कि आप मुझे भी लड्डू दीजिए, मुझे भी लड्डू दीजिए, मैं भी बहुत भूखा हूं। तो साधु भगवान ने कहा कि हम लड्डू तो दे सकते हैं, लेकिन तुम्हें अभी पहले महाराज बनना होगा, पहले साधु बनना होगा, तभी हम अपने पात्रे का तुझे दे सकते हैं। तो उसने कहा बना लो, उसने कहा बना लो, अगर लड्डू खाने को मिल जाए तो फिर महाराज बनने के लिए भी तैयार हो। एक मारवाड़ी में कहावत चलती है कि मुंड मुंडाए तीन गुण, मुंड मुंडाए तीन गुण, मिटे सिर की खाज, खाने को लड्डू मिले और लोग कहे महाराज। मिटे सिर की खाज, खाने को लड्डू मिले और लोग कहे।
तो वो बच्चा साधु भगवान के साथ चला जाता है, अपने गुरुदेव के पास लेकर के जाता है और सारी वस्तु स्थिति से अवगत कराता है। और आचार्य भगवान उस बच्चे का भविष्य देखते हैं और कहते हैं ठीक है, इसको संत बना दिया जाए। और कहते हैं उसी समय उसकी दीक्षा हो जाती है। और जैसे ही दीक्षा होती है तो वो सबसे पहले क्या कहता है, लड्डू लाओ। क्या कहता है सबसे पहले, भाई मैं तो लड्डू खाने के लिए महाराज बना हूं, लड्डू लाओ, बाकी सब बातें छोड़ो। और उसके भविष्य को देखकर वो सारे लड्डू से भरा हुआ पात्रा उस भिखारी बने हुए संत को दे दिया जाता है और वो खाना शुरू कर देता है। काफी दिनों का भूखा खाए जा रहा है, खाए जा रहा है, खाए जा रहा है, खाए जा रहा है। और कहते हैं कि वो अपने जीभ पर संयम नहीं रख पाता और वो खाते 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 ऐसी स्थिति बन जाती है कि उसके अजीर्ण हो जाता है। और ऐसा अजीर्ण होता है, ऐसा अजीर्ण होता है, ऐसा अजीर्ण होता है कि उसकी पूरी तबीयत ही बिगड़ जाती है, भयंकर तबीयत बिगड़ जाती है। सबको पता चलता है तो सारे सेठ, सारे श्रावक, सारी श्राविकाएं उसके दर्शन करने के लिए आती हैं और सब सेवा में खड़े हो जाते हैं, हाजिरी में खड़े हो जाते हैं और उनकी कुशल क्षेम पूछते हैं। कोई हाथ दबा रहा है, कोई पांव दबा रहा है, कोई एक्यूप्रेशर कर रहा है, कोई मालिश कर रहा है, कोई मसाज कर रहा है, कोई मंत्र पाठ सुना रहा है, कोई मंगल पाठ सुना रहा है और इस तरह से खूब सेवा हो रही है। और जब वो इस तरह का नज़ारा देखता है तो उसके मन में आता, ओहो, ये मुनि वेश का कितना बड़ा महात्म्य है, ये मुनि वेश का कितना बड़ा महात्म्य है कि कल तक मुझे लोग थू धू थू कह करके बाहर निकाल दिया करते थे और भगा दिया करते थे, और आज वही सब लोग मेरी सेवा में खड़े हैं, मेरी हाजिरी में खड़े हैं और कहती हैं कि वो इस शुभ भावना को भाते हुए कि धन्य है ये मुनि जीवन, धन्य है ये मुनि जीवन, धन्य है मुनि जीवन। और इस भावना को भाते भाते ही उसके प्राण निकल जाते हैं, उसके प्राण निकल जाते हैं। पर मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि मुनि वेश के प्रति अनुमोदना का परिणाम क्या आता है। मुनि वेश के प्रति अनुमोदना का परिणाम क्या आता है कि वही बच्चा मर करके आने वाले कल में उज्जैनी का महान राजा संप्रति बन जाया करता है। वही आने वाले कल में अगले जन्म में उज्जैनी का महान राजा राजा संप्रति बन जाता है। और कहते हैं कि अपने पूर्व जन्म के प्रभाव से वो जैन धर्म का इतना अनुरागी बन जाता है, इतना अनुरागी बन जाता है कि अपने जीवन काल में हजारों मंदिर और लाखों प्रतिमाएं भरवाने का वो सौभाग्य प्राप्त किया करता है। ये है मुनि जीवन की अनुमोदना का प्रभाव। अगर हम दिल से अनुमोदना से भर जाते हैं तो वही परिणाम हमारे जीवन में भी आना शुरू हो जाया करता है। आप में से किसकी भावना है दीक्षा लेने की? हाथ खड़ा करके बताइए।
कुछ कुछ लोगों ने हाथ खड़े किए हैं और कहते हैं कि हमारी भावना है कि हमारे जीवन में भी चरित्र का उदय आए, संयम का उदय आए। मानता हूं कि अभी हाथ खड़े करने वाले थोड़े हैं, पर मैं तो सबसे निवेदन करूंगा कि आप अभी आपकी भले ही भावना अभी न बन पाई हो, पर रोज सोने से पहले भगवान से प्रार्थना तो जरूर कर सकते हैं। रोज सोने से पहले भगवान से प्रार्थना तो जरूर कर सकते हैं कि प्रभु मेरे तन में ऐसी शक्ति देना, मेरे मन में ऐसी शक्ति देना, मेरे भावों में ऐसी शक्ति देना कि जब मैं इस संसार से जाऊं तो इस शरीर पर किसी संसारी का नहीं, किसी मुनि का वेश हो, किसी साधु का वेश हो। ये भावना तो भाई सकते हैं। क्यों भाई? ये भावना भाना आज से कौन शुरू कर रहा है कि हम भावना तो भाई सकते हैं, भले ही अभी वर्तमान में ऐसी स्थिति नहीं है कि हम बन पाए कि न बन पाए, पर ऐसी भावना तो भाई सकते हैं। अरे ये जैन शासन, ये जैन धर्म जिसका अभी स्वर्णिम काल चल रहा है और जहां पर पढ़े लिखे लोग, संपन्न लोग, अमीर लोग भी इस जीवन पर आ रहे हैं और अपने जीवन को धन्य कर रहे हैं। मैं चाहूंगा छत्तीसगढ़ में पिछले एक साल से जो ये चरित्र का उदय, संयम का उदय और जो महान संयम महोत्सव हो रहे हैं, मैं चाहूंगा इसमें कमी नहीं आनी चाहिए और ये अनवरत धारा चलते रहनी चाहिए ताकि छत्तीसगढ़ का नाम पूरे देश में सबसे नंबर वन हो जाए, पूरे देश में नंबर वन हो जाए। अरे कहते हैं कि अगर कोई व्यक्ति रोज दस लाख गायों का दान करे, कितना? एक गाय की कीमत कितनी होती है? प्रभु जी बताएंगे एक गाय की कीमत कितनी होती है? इंटू दस लाख करो, कितना हुआ? साढ़े सात सौ करोड़। श्री भगवान हमारे शास्त्रों में और आगमों में कहते हैं कि अगर कोई एक व्यक्ति रोज दस लाख गायों का दान करे, उससे उसको जितना पुण्य का बंधन होता है, उतने पुण्य का बंधन तो केवल एक दिन का संयम और चरित्र जीवन जीने से बंधन हो जाता है। उतना बंधन केवल एक दिन का संयम जीवन जीने से बंधन हो जाता है। तो त्रिलोक जी क्या सोच रहे हैं? पहले करोड़ों कमाओ, फिर उसका दान दो, फिर उससे पुण्य का बंधन करो, तो उससे तो अच्छा है ना। सीधा सरल मार्ग भगवान ने बताया, एकदम सीधा सरल मार्ग। सोच लो आज घर जाकर के। सभी मैं अमीरों से निवेदन करूंगा कि अपने प्लीज अपने भीतर में ऐसी भावना जगाएं कि जब हम इस दुनिया से जाए तो किसी संसारी का वेश लेकर के न जाएं, किसी मुनि का वेश लेकर के जाएं। इसी में हमारे जीवन की धन्यता और सार्थकता होगी। सबके लिए शुभकामनाएं।